हेलो बेटाज, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे और पढ़ाई कर रहे होंगे। अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं, इसका मतलब ये है कि आने वाले अभी समय में आपका बोर्ड का एग्जाम है, या तो आपका टेंथ का एग्जाम है या ट्वेल्थ का एग्जाम है। तो एग्जाम देने से पहले हम आपको ये बताना चाह रहे हैं इस वीडियो में कि जो आंसर बुक आपको मिलेगी उसके फ्रंट पेज पे जो पर्टिकुलर्स, जो डिटेल्स आपको फिल करनी होती हैं, उनको अच्छे से कैसे फिल करें ताकि कोई भी गलती ना हो। हमने जो ये फोटोकॉपी ली है, यह बोर्ड की, cbse board की जो एक्चुअल आंसर बुक अब की बार आएगी उसकी फोटोकॉपी ली है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं, लेफ्ट साइड में यहां लिख रखा है विषय, सब्जेक्ट। तो यहां आपको अपना सब्जेक्ट फिल कर देना है। जैसे अगर आपका विषय साइंस है तो आप यहां पे S C I E N C E science लिख देंगे। उसके बाद बात आती है विषय कोड, सब्जेक्ट कोड। अब ये आपके एडमिट कार्ड पे लिखा हुआ है, हर सब्जेक्ट के लेफ्ट साइड में यह लिखा हुआ है। तो जैसे साइंस का सब्जेक्ट कोड है जीरो एट सिक्स, तो यहां लिख देंगे जीरो एट सिक्स। उसके बाद बात करें day and date of the examination, कि जो आपका एग्जामिनेशन होने वाला है वो किस दिन है और किस तारीख को है। तो सबसे पहले यहाँ डे लिखें, जैसे मंडे को एग्जाम है तो मंडे लिखें। उसके बाद कोमा लगा के आप डेट डाल दें। अगर मान लीजिए डेट है सत्रह फरवरी दो हज़ार चौबीस, तो आप लिख लें one seven slash zero two slash two zero two four, ऐसे आप लिख सकते हैं। उसके बाद बात आती है यहाँ पे उत्तर देने का माध्यम, medium of answering the paper. आप इंग्लिश मीडियम से हैं तो आप यहाँ इंग्लिश लिख दें, अगर आप हिंदी मीडियम से आंसर दे रहे हैं तो आप यहाँ हिंदी लिख सकते हैं। उसके बाद बात आती है यहाँ पे कोड नंबर, यहाँ कौन सा कोड फिल करना है। तो ध्यान दे बेटा, यहाँ आपको जो कोड फिल करना है वो आपके क्वेश्चन पेपर पर लिखा होगा और इस टाइप से होगा, जैसे three one slash one slash one ऐसे लिखा होगा। तो आपको क्वेश्चन पेपर से देख के लिखना है यहाँ पे। बहुत बढ़िया। फिर क्वेश्चन पेपर के ऊपर ही कोने में राइट हैंड साइड सेट भी लिखा होगा, सेट वन टू थ्री फोर। तो अगर आपका सेट टू है तो आप इस टू को सर्कल कर देंगे, अच्छे से इसको फिल कर देंगे इस प्लेस को, जैसे ओ एम आर में फिल करते हैं। बहुत अच्छी बात है। उसके बाद अगर आप एग्जाम देते हैं और आपको एक्स्ट्रा आंसर बुक की जरूरत पड़ती है, आप बहुत ज़्यादा लिखते हैं, तो आपको कितनी एक्स्ट्रा आंसर बुक ली है उनकी डिटेल यहाँ लिखनी होगी। जैसे एक ली है तो एक लिखेंगे, दो ली है तो दो लिखेंगे।
अगर आप डिसेबल हैं, किसी भी प्रकार से बेंचमार्क डिसेबिलिटी है, तो आप यहाँ यस कर देंगे, अदरवाइज यहाँ आप नो लिख देंगे। बहुत अच्छी बात है। फिर अगर आप डिसेबल हैं तो आपके एडमिट कार्ड पर जरूर कोड लिखा होगा कि आप कौन सी डिसेबिलिटी से प्रभावित हैं, वहां आप अपना वो कोड लिख देंगे। बहुत अच्छी बात है। क्या आप इतने डिसेबल हैं कि आपको राइटर की जरूरत पड़ी, मतलब किसी और ने आपका एग्जाम लिखा है क्या? तो अगर हाँ तो यस कर देंगे और नहीं तो आप यहाँ नो लिख देंगे। कैपिटल लेटर्स में लिख सकते हैं, बहुत अच्छी बात होगी। अगर आप दृष्टिहीन हैं, मतलब आपको दिखता नहीं है, तो आपने कौन सा सॉफ्टवेयर यूज किया, अगर किया तो लिख देंगे, अदरवाइज यहाँ पे कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। बहुत अच्छी बात है। यह ऑफिस यूज के लिए होते हैं, इनमें आपको कुछ नहीं लिखना है। अच्छा, अब इधर की बात कर लेते हैं। यहां जो कॉलम दिए गए हैं, जो बॉक्स दिए गए हैं, वह इनमें आपको अपना नाम लिखना है। जैसे मेरा नाम है मंजीत कुमार, तो मैं यहां लिख दूंगा M A N J double E T. और सेकंड जो नेम होगा, लास्ट नेम होगा, उसको लिखने से पहले एक बॉक्स को मुझे खाली छोड़ना पड़ेगा। ऐसे नहीं कि मैं इकट्ठा ही मंजीत और कुमार लिख दूं, एक बॉक्स बीच में खाली छोड़ना पड़ेगा, आपको भी छोड़ना है। बहुत अच्छी बात है। अब एम है सबसे पहले लेटर, तो नीचे जाके मैं एम वाले गोले को फिल कर दूंगा, ऐसे ही ए वाले को फिल कर दूंगा, ऐसे ही एन वाले को, ऐसे ही जे वाले को, और सबको फिल कर देंगे। बहुत अच्छी बात है। उसके बाद बात आती है आपका roll no. तो जो आपका roll no होगा वो आठ डिजिट का होगा, और आपको यहाँ roll no लिख के, जैसे आपका roll no है one seven one two three four one two, तो वो लिख के आपको वन के नीचे वन वाला गोला फिल कर देना है, सेवन के नीचे सेवन वाला फिल कर देना है, ऐसे ही सारे गोले आपको फिल कर देने हैं। उसके बाद बात आती है विषय कोड, subject code. तो यह आपके एडमिट कार्ड पर लिखा होगा। बिल्कुल अच्छी बात है। यह आपके जो सब्जेक्ट है ना, उनके लेफ्ट साइड लिखा हुआ है। जैसे साइंस का subject code है जीरो एट सिक्स, तो मैं यहां लिख दूंगा जीरो एट सिक्स, और जीरो के नीचे जीरो वाला फिल करूंगा, एट के नीचे एट वाला फिल कर दूंगा, सिक्स के नीचे सिक्स वाला फिल कर दूंगा। उसके बाद आपके एडमिट कार्ड पर ही सेंटर नंबर लिखा गया होगा, है ना। सबसे ऊपर राइट हैंड साइड कोने में आपको सेंटर नंबर लिखा मिलेगा, और वो centre number one two three four five six, six digit का होगा। तो वो सेंटर नंबर आपको यहां भर के नीचे वाले ऐसे ही तरीके से गोले फिल कर देने हैं। बहुत अच्छी बात है। फिर दोबारा यहाँ पे आपको सब्जेक्ट लिखना है, जैसे साइंस है तो यहाँ हम लिख देंगे साइंस, और यहाँ बहुत ध्यान से सुनना, यहाँ स्कूल नंबर लिखना पड़ेगा, ठीक है। और ये स्कूल नंबर भी आपके एडमिट कार्ड पर सबसे ऊपर कोने में राइट हैंड साइड की तरफ लिखा है।
बहुत अच्छी बात है, वो भी पाँच डिजिट का होगा तो आपको पाँचों डिजिट यहाँ फिल कर देने हैं। फिर आपने जो roll no फिल किए हैं उनको वर्ड्स में लिखना होगा। जैसे इसको कन्वर्ट करें तो हम लिखेंगे वन करोड़ सेवेंटी वन लैक्स, तो लैक्स तो लिखा ही हुआ है, आपको सिर्फ लिखना है सेवेंटी वन लैक्स ट्वेंटी थ्री थाउजेंड्स, तो थाउजेंड्स तो लिखा ही मिलेगा, आपको सिर्फ ट्वेंटी थ्री लिखना होगा और उसके बाद फोर हंड्रेड ट्वेल्व आप लिख देंगे। यहाँ पे आपके फादर या गार्जियन का नाम लिख देंगे, उसके बाद यहाँ पे आप अपने सिग्नेचर कर देंगे। ठीक है, अब इसके नीचे जो दो प्लेस दिए हैं, यहाँ पे जो ड्यूटी दे रहे होंगे रूम में वो अपने साइन करेंगे। एक पे तो असिस्टेंट सुप्रिटेंडेंट साइन करेगा और एक पे सेंटर सुप्रिटेंडेंट मोहर लगाएगा। ठीक है, तो हम उम्मीद करते हैं कि आपको अच्छे से पूरा फर्स्ट पेज आंसर बुक का फिल करना आ गया होगा। अगर कोई आपको कंफ्यूजन अब भी बचता है तो आप कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि आपका एग्ज़ाम बहुत अच्छा होगा और आप ऐसे ही खुश रहें, पढ़ते रहें और जीवन में आगे बढ़ते रहें। धन्यवाद।